भोजन करके जो ही केवल घंटा डेढ़, गौर फरमाइएगा, भोजन करके जो ही केवल घंटा डेढ़, पानी इसके बाद पी ये औषधि का पेड़। नमस्कार, मैं ऋचा भाटी आप सभी का स्वागत करती हूँ आरोग्य में। दोस्तों, हम जानते हैं कि Ayurveda स्वास्थ्य का खजाना है और इससे जुड़े जो छोटे-छोटे नुस्खे दोहों के रूप में हम आपको सुनाते हैं, अगर इन पर ही अमल कर लिया जाए तो बहुत से रोगों से बचा जा सकता है। बाकी हमारे वैद्य जी और उनकी आयुर्वेदिक फार्मेसी आपके हर रोग से निदान देने के लिए तो है ही। तो चलिए बिना देर के स्वागत करते हैं Haridwar कनखल के जाने माने वैद्य दीपक कुमार जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में।
नमस्कार।
और आपके और मेरे अलावा आपके एक पेशेंट है जिनसे हमारी टीम ने बात की, आइए देखते हैं क्या कहा उन्होंने।
जी।
मेरा नाम श्रीमती नीरज तोमर है और मैं Haridwar से हूँ। मुझे प्रॉब्लम साइनस की और मुझे बीपी और गैस गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम थी। इसकी वजह से मैं सिर, मेरे सिर में दर्द रहता था और कोई काम नहीं कर पाते थे कंटिन्यू। जैसे बैठे रहना काफ़ी देर तक और लेटने से प्रॉब्लम होती थी तो मैं आराम से लेट नहीं पाती थी। उसमें जी घबराना और कुछ खाने की इच्छा नहीं करना। तो कुछ दिन मैंने अपना इलाज होम्योपैथिक में भी कराया था, लेकिन मुझे वहाँ पर कुछ दिन आराम रहा, फिर वही प्रॉब्लम होने लगी पहले जैसी। इससे पहले मैंने एलोपैथी भी कराया था, लेकिन जब तक मैं दवाई कंटिन्यू लेती रही तो आराम होता रहा, लेकिन उसके बीच में फिर वही प्रॉब्लम शुरू हो गई थी। तो मैंने वैद्य जी का नाम सुना तो उनके आराम, उनके जब से मैं उनके पास आई, उनके दवाई से मुझे काफ़ी आराम है।
श्रीमती नीरज तोमर जी जो Haridwar से ही हैं और उनको सर्वाइकल, गैस और बीपी की प्रॉब्लम थी, तो कैसे आपके पास पहुंचे, आपने क्या इनको Treatment दिया, हम आपसे जानना चाहते हैं। और जब आपके पास आए क्या कंडीशन थी इनकी?
ऋचा जी, शूल वेदती संधि को दूषित संधि बात, व्याप्त शोध सर्वांग में बढ़े व्यथा साक्षात। प्राण वात जब जब बने पित्त युक्त पहचान, बढ़ती है तन में जलन कर छर्दन का ज्ञान। इनको सर्वाइकल और साथ में बीपी, बीपी इनका बहुत ज़्यादा बढ़ता था और बीपी के कुछ कारण हैं। वैसे तो ब्लड प्रेशर जिस मरकरी प्रेशर से हार्ट ब्लड को ले और जिस मरकरी प्रेशर से हार्ट ब्लड को छोड़े उसको कहते हैं ब्लड प्रेशर।
कभी-कभी बहुत ज़्यादा चिंता, बहुत ज़्यादा तनाव, समय पर ना खाना या मिर्च मसाले युक्त भोजन का बहुत ज़्यादा प्रयोग करना या नींद पूरी ना होना इत्यादि इसके मुख्य कारण हैं। आज के भागम भाग युग में अधिकतर लोग किसी न किसी तनाव के सहारे जी रहे हैं और चिंता चिता एक समान, चिंता जिंदा को और चिता मुर्दा को खाती है और अत्यधिक तनाव अति हर चीज़ की बुरी। और मैं इस माध्यम से कई बार कहा भी है कि बहुत ज़्यादा चिंता करने से कभी आज तक किसी को कुछ नहीं मिला। हाँ, हमारी बॉडी के ऑर्गन सारे वीक ज़रूर पड़ जाते हैं और वीक पड़ने के बाद कई कई बीमारियां उभर के आती हैं, जैसे कि मुख्यतः एक ब्लड प्रेशर है, दूसरी मधुमेह। मधुमेह लोगों में तनाव भी एक कारण है, इस कारण बहुत बढ़ती है। और इनको सर्वाइकल और आर्थराइटिस बहुत काफ़ी स्थिति में बढ़ गया था, जिसके कारण इनको चक्कर आना, चलने फिरने में दिक्कत होना और उल्टी उबकाई आना, ये इनके मुख्य कारण थे। और मैंने इनको दर्द के लिए, सर्वाइकल के लिए, सर्वाइकल में हमारी फार्मेसी द्वारा निर्मित मनोहर बूंद रामफल वटी, ये इतना अच्छा कार्य करती है, चाहे सर्वाइकल हो, चाहे किसी भी प्रकार का दर्द हो, अर्थराइटिस हो, और चिकनगुनिया के बाद का दर्द, उसमें इसने बहुत अच्छा कार्य किया। मेरे पास इसके बहुत लोग आते थे, खासतौर से गुजरात के बहुत लोग आए, और जितना भी चिकनगुनिया फैला उसमें इसने बहुत चमत्कार दिखाया। और सर्वाइकल में इसको रासना सप्तक क्वाथ या पानी के साथ सेवन करने से भी बहुत लाभ मिला। मैंने इनको दर्द के लिए, सर्वाइकल के लिए रामफल वटी और दशमूल घनवटी, साथ में शिलाजीत वटी, इसका प्रयोग कराया। रामफल संग दशमूल घन, उष्ण नीर उपयुक्त, संधिवात से सर्वदा होता रोगित मुक्त। दशमूल घन और रामफल और साथ में शिलाजीत वटी दूध या पानी के साथ सेवन करने से या रासना सप्तक क्वाथ के साथ सेवन करने से हर प्रकार के दर्द में बहुत लाभ मिलता है। दूसरा, मुक्तावटी और जवाहर मोरा होल दिल। मुक्तावटी में मुक्ता, प्रवाल, बंसलोचन, बच इत्यादि बहुमूल्य जड़ी बूटी हैं, जिनको सेवन से हृदय को ताकत मिलती है और रक्तचाप नियमित होने लगता है।
और जवाहर मोरा होल दिलवटी, देखन में छोटन लगे, घाव करे गंभीर। यह दवा हर प्रकार के, चाहे बीपी हाई हो या लो हो, दिल घबराता हो, चक्कर आते हो, दिल कमज़ोर पड़ता हो, उसमें बहुत अच्छा कार्य करती है। मुक्ता शुक्ति, प्रवाल पिष्टी, रस सिंदूर, अकीक पिष्टी, अर्जुन चूर्ण और साथ में अर्जुन चूर्ण का क्वाथ, इसके द्वारा यह निर्मित दवा हर प्रकार के हार्ट की बीमारियों में, एंजाइना पेन में भी बहुत अच्छा लाभ करती है। मैंने इनको मुक्तावटी और होल दिलवटी दो दो गोली दिन में दो बार सेवन कराई, उससे इनका रक्तचाप नियमित हुआ। और वैसे भी किसी भी प्रकार के दर्द हो, यदि बीपी बढ़ता है तो दर्द भी बढ़ते हैं। जब इनका बीपी नियमित हुआ तो दर्द भी कम हुए और जो मैंने इनको रामफलवटी इत्यादि प्रयोग कराई, दर्द का शमन हुआ, वात रोग का शमन हुआ, इनको बहुत लाभ मिला और भगवान के आशीर्वाद से अब ये बिल्कुल स्वस्थ हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी ये सब हमारे साथ शेयर करने के लिए। इसी के साथ कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो जी, कौन बोल रहे हैं?
हेलो। मैं अनीता बोल रही हूँ।
कहाँ से?
मैं दिल्ली से बोल रही हूँ।
अनीता जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या पूछना चाहते हैं आप वैद्य जी से?
मैं उनके उनसे ना सफ़ेद दाग के बारे में पूछना चाहती हूँ और माइग्रेन के बारे में।
जी। जी।
ठीक बहन जी, सफ़ेद दाग कब से है और माइग्रेन कब से है?
सर ये सफ़ेद दाग तो हो गए होंगे पच्चीस साल हो गए होंगे।
ठीक, बॉडी के किस पार्ट से स्टार्टिंग हुई थी?
ये पहले घुटने पे हुआ था लेकिन हाथों की उंगलियों पे है अभी।
जी। ठीक, ये बढ़ रहा है या कांस्टेंट है?
बढ़ रहा है अभी।
कहीं आप मछली तो नहीं खाते थे?
नहीं सर।
और दूध के साथ नमक लेते हो?
नहीं सर, परहेज करती हूँ।
नहीं, वो तो अब करते हैं, जब स्टार्टिंग हुई उससे पहले।
हो सकता है सर, खा, खा लिया बचपन में कभी।
ठीक, चलो ठीक। और माइग्रेन का कारण?
टेंशन तो है परिवार में।
ठीक बहन जी, टेंशन है, उस टेंशन को निवारण करो, क्योंकि एक कारण और दूसरा निवारण। मॉडर्न में जो बीमारी हमको कारण समझ में ना आए सिर के दर्द की, उसको कहते हैं माइग्रेन। और माइग्रेन अर्धकपाली भी इसको बोलते हैं। सूरज निकलने के बाद यह उत्पन्न होती है और सूरज ढलने पे ढल जाती है। लेकिन मैंने कई मरीजों को देखा, ये कभी-कभी किसी भी समय उभर जाती है। इसका मुख्य कारण एक तनाव भी है। तनाव बढ़ेगा तो आपको निश्चित रूप से माइग्रेन भी बढ़ेगा। माइग्रेन के लिए मैं आपको इतना ही कहूँगा कि आप पथ्यादि क्वाथ का सेवन करें और साथ में दो दो गोली रामफल वटी इसको प्रयोग में लें। पेट साफ रहे। वैसे तो पथ्यादि क्वाथ में हल्दी, चिरायता, नीम गिलोय और त्रिफला, त्रिफला हल्दी ले किरात नीम छाल साथ में इसको गुड़ डाल करके यदि हम सेवन करें तो माइग्रेन में बहुत लाभ मिलता है। लेकिन आपको सफ़ेद दाग भी है, सफ़ेद दाग में गुड़ ना लें, मिर्च मसाले कम से कम प्रयोग में लें। आप बहुत अच्छा होगा एक बार मेरे से मिल लें। और सफ़ेद दाग का हमारे Ayurveda में बहुत अच्छा इलाज है, लेकिन जैसे आपने बताया आपको 25 साल हो गए, उसमें थोड़ा समय लगेगा। आप रक्त विकारनाशक, नीम घनवटी और साथ में आरोग्यवर्धिनी, इन तीनों की दो दो गोली दिन में दो बार प्रयोग में लें, आपको निश्चित लाभ मिलेगा। इस सफ़ेद दाग होने के कुछ कारण हैं। मछली के संग दूध, दूध चाय नमकीन, इस रोग में ये बुलाते हैं ये तीन। इन तीन के साथ सेवन करने से दूध, दूध के साथ यदि कोई मछली खाता हो, बहुत से लोग विटामिन ई एवियोन के कैप्सूल लेते हैं, ऊपर से दूध पी लेते हैं, या नमक, दाल सब्जी खाई, पराठा खाया, ऊपर से दूध पिया, तो आप इन चीज़ों से बचें। दूध के साथ दही का सेवन ना करें। बहुत से लोग रायता भी पी लेते हैं, ऊपर से दूध पिएं, वह भी नुकसान करता है। तो हमको इन कारणों से बचना चाहिए। यह विरुद्ध आहार है और विरुद्ध आहार यदि हम सेवन करेंगे तो हमारे शरीर के अंदर उपद्रव होंगे ही। और इन दोनों बीमारी के साथ साथ आपको यह विशेष तौर पे ध्यान रखना है कि आपको कब्ज ना हो। वैसे तो पथ्यादि क्वाथ यदि आप लेते रहेंगे तो आपका पेट भी साफ रहेगा, क्योंकि उसके अंदर त्रिफला है। और यदि फिर भी पेट साफ ना हो तो आप इसमें एक चम्मच से दो चम्मच तक त्रिफला चूर्ण और मिला लें, आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। यदि फिर भी आपको असर कम लगे तो आप मेरे से एक बार मिल लें, लेकिन मैं आपसे फिर भी कहूँगा आपको निश्चित लाभ मिलेगा।
तो आपको किसी भी बात की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। आप वैद्य जी से अपना सवाल कर सकते हैं और उसका जवाब आपको यकीनन मिलेगा। और इसी के साथ अगर कोई भी ऐसा सवाल है जो आप हमारे से कॉल पे शेयर नहीं करना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पे हमें व्हाट्सएप या फिर ईमेल के ज़रिए भी आप अपना सवाल भेज सकते हैं। और अगर कोई दवा ऑर्डर करनी है, कोई भी आयुर्वेदिक औषधि ऑर्डर करनी है तो आप इन नंबर्स पे ही कॉल कर सकते हैं। अ, तो वैद्य जी, एक व्हाट्सएप आया था हमारे पास, एक लेडी हैं जिनकी उम्र लगभग तीस साल की है। वो कहती हैं कि वो बहुत जल्दी जल्दी चीज़ें भूल जाती हैं, कोई चीज़ कहीं रख दी तो ये भूलने की बीमारी उनकी बढ़ती जा रही है। तो इसके लिए वो जानना चाह रही है कि आपके पास क्या Treatment है या क्या नुस्खे आप उन्हें बता सकते हैं।
वैसे तो कहा है shifting of attention is called forgetting, दिमाग का हटना ही भूलना है। और यदि भूलने की बीमारी बढ़ रही है तो कुछ प्रयोग मैं बताता हूँ। गर दिमाग है कमज़ोर तो कर ले इतना काम, शहद मिलाकर खाइए भीगे हुए बादाम। यदि हम बादाम को रात को भिगो लें, सुबह छिलका उतार करके उसको शहद डाल करके घोट करके बिल्कुल चटनी बना करके चाटें, हमको बहुत लाभ मिलता है। और भूलने की बीमारी के लिए यदि तनाव बहुत रहता है तो तनाव से बचें। दूसरा, दोनों नसिका में यदि गोघृत मिले तो बहुत ज़्यादा अच्छा, गाय का घी ना मिले तो बादाम का तेल तीन तीन चार चार बूंद गर्म करके दोनों नसिका में डालें, लाभ मिलेगा। दूसरा, एक Ayurveda की बहुत ही प्रसिद्ध दवा है ब्राह्मी वटी। ब्राह्मी वटी में ब्राह्मी, शंखपुष्पी, गांजवा, काली मिर्च, रससिंदूर इत्यादि ये दवाइयों से बनती है। और इसकी यदि हम दो दो गोली दो बार दिन में नियमित रूप से सेवन करते रहें तो हमको भूलने की बीमारी में लाभ मिलेगा। ब्राह्मी वटी से हमारा मस्तिष्क तेज होगा, हमारी नींद डेवलप होती है। आयुर्वेदिक दवाई ऐसी हैं जिनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत से लोग मॉडर्न में कुछ दवाई लेते हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट्स बाद में उभरने लगते हैं। लेकिन ब्राह्मी वटी ये हिस्टीरिया में भी काम करती है, दिमाग के भूलने में भी, नींद ना आती हो इससे नींद भी डेवलप होती है। ये दवाई ऐसी नहीं है कि इसको खाने से नींद आए, हमारी नींद डेवलप होती है और नींद गहरी आती है। तो ब्राह्मी वटी दो दो गोली इसका सेवन करें। साथ में एक और दवा है स्मृति सागर रस। यदि आपको यह किसी अच्छी फार्मेसी का मिले, क्योंकि इसके अंदर ताम्र भस्म होती है, ताम्र भस्म हैवी मेटल है और यदि कच्चा रह जाए तो नुकसान करता है। किसी अच्छी फार्मेसी का आप ले लें, इसके साथ में एक एक गोली दिन में दो बार ब्राह्मी वटी के साथ लें तो आपकी ये बीमारी निश्चित रूप से दूर हो जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। इसी के साथ एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
हेलो जी, कौन बोल रहे हैं?
हेलो। हाँ जी, मैं अंजलि बोल रही हूँ गुड़गाँव से।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या पूछना चाहती हैं आप?
हाँ जी सर, मैं आपका प्रोग्राम रेगुलरली फॉलो करती टीवी।
जी।
सो बात है कि I am twenty one years old और मैंने दो तीन साल पहले रिबॉन्डिंग कराई थी।
हम्म हम्म।
तो उसके बाद से मेरे बालों की वो वॉल्यूम रही नहीं है और जो आते हैं वो भी पतले आते हैं इन कंपैरिजन टू जैसे पहले आते थे।
जी।
तो इसका कोई सोल्यूशन आप बता सकें तो।
एक्चुअली इन्होंने स्ट्रेटनिंग करवाई थी बालों की, जिसके बाद से इनका जो हेयर्स का टेक्सचर है वो काफ़ी वीक हो गया है और जो आते हैं वो भी बहुत हल्के बाल आते हैं। तो ये बालों के लिए आपसे Treatment पूछना चाह रही हैं।
बहन जी, एक बहुत छोटा प्रयोग बताता हूँ। Ayurveda का एक बहुत प्रसिद्ध तेल है भृंगराज तेल। आप रात को, जिस दिन आपको बाल धोने हो उससे एक रात पहले बालों की जड़ में अच्छी तरह लगाकर हल्के हाथ से मालिश करें। दूसरा एक चूर्ण है भृंगराज आदि केसराज चूर्ण। इस चूर्ण के अंदर भृंगराज काला भंगरा यदि मिले तो दो भाग, एक भाग काले तिल, एक भाग आंवला और एक भाग मिश्री, इन चारों को मिला लें। अच्छी तरह मिलाकर एक एक चम्मच दूध या पानी के साथ इसको दिन में दो बार सेवन करें। आपको बालों की समस्या से बहुत लाभ मिलेगा, निजात मिलेगी। Ayurveda में लिखा है कि यदि किसी के बाल बहुत टूटते हों, कमज़ोर पड़ गए हों, बालों का रोआ हो और बाल ना आ रहे हों या सफ़ेद पड़ रहे हों, इस चूर्ण को छः महीने यदि प्रयोग करें तो बहुत लाभ दिखता है। आप इसको प्रयोग में लें। दूसरा, जुकाम अगर रहे तो आप जुकाम का Treatment ज़रूर ले लेना और साथ में दोनों नसिका के अंदर षड बिंदु तेल, तीन बूंद इधर और तीन बूंद इधर, आप नियमित रूप से डालें, आपको बहुत लाभ मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी, और मुझे पूरे यकीन है आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। दर्शकों, आप भी हमें इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, कोई भी सवाल आप यहाँ पर वैद्य जी से पूछ सकते हैं। तो अभी कॉल कीजिए इन नंबर्स पर जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम जल्द वापस लौटेंगे।